इस वीडियो में हम लोग क्लास 9 मेट्स के चाप्टर 3 का कुछ important questions देखेंगे जो आपके exam में आ सकते हैं तो exercise 3.3 का question number 1 आएगा ही very very important है यह question आपके exam में आएगा ही और question number 2 भी very very important है यह भी question आपके exam में आएगा ही तो चले इस वीडियो के start करते हैं इस chapter को सुरू से देखते हैं chapter 3 में 1 plus 1 plus 1 plus 2 5 marks का question आएगा 1 plus 1 plus 1 means 3 marks का mcq plus very short answer question आएगे और 2 mark का एक question long question आएगा देखें page 78 में इस figure में देखें x o x dash इसको बोलते हैं x axis y o y dash को बोलते हैं y axis the horizontal line x dash x is called x axis the vertical line y dash y is called y axis the point where x dash x and y dash y cross is called origin इस point को बोलते हैं origin o means origin तो इसमें ध्यान देना है कि x के और जाने से 1 2 3 4 5 6 क्या होता प्लस बेल होता है इसको बोलते है positive x axis और origin से left side में means x dash x dash के और जाने से क्या होता है minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 minus 6 इसलिए इसको बोलते है निगेटिव x axis और उपार की ओर क्या होता है, प्लस होता है, और निचे क्या होता है, माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 4, डॉट डॉट पेज 79 में, देखें, यहां चार क्वादेंट होता है, क्वादेंट 1, क्वादेंट 2, क्वादेंट 3, क्वादेंट 4 जो quadrant one होता है इसमें plus x plus y means x का भेलू भी plus y का भेलू भी plus दोनों भेलू क्या होता है प्लस होता है और first quadrant का opposite में जो third quadrant है इसमें दोनों minus minus x minus y दोनों minus और second quadrant में क्या होता है second वाला plus होता है पहला minus और second वाला plus second quadrant में second वाला क्या होता है प्लस होता है, फर्स्ट होता क्या होगे, माइनस, और फोर्थ क्वाइट में इसका उल्टा, प्लस, प्लस X, और माइनस Y, तो इसको जरूर याद दखिएगा अप लोग, क्योंकि कोच्छन्स देता ही है एक्जाम में, सपोज देगा क्या, माइनस 3, माइनस 5, लाइ इन विच क्वाइट, तो दोनों माइनस है, तो क्या हो जाएगा, थर्ड क्वाइट, थर्ड क्वाइट, ठीक है, देंगा सपोज,CK माइनस 2, 3, लाइन विच खृइट, तो देखेए माइनस पलस, second वाल प्लस है अगर second वाल प्लस है तो क्या होता है second quadrant तो क्या होता है quadrant 2 तो इस टाप से कोच्छन एक्जामें आता है page number 80 में देखिए the x coordinate of a point is the perpendicular distance from y axis देख लिए जगे से x coordinate is called abscissa एक्जामें पुछता है what is abscissa तो क्या बलेंगे x coordinate is called abscissa the y coordinate is a point its perpendicular distance from x axis फिर जब पुछता है what is ordinate y coordinate is called ordinate means कोई point होता है तो कोई point जब होता है उसको हम लिखते हैं x, y के form में ठीके तो जो first होता है इसको बोलते है abscissa और जो second होता है उसको बोलते है ordinate तो इस में यहां इसमें देख सकते हैं कि abscissa क्या होगा abscissa हो गया x और ordinate क्या हो गया ordinate हो गया आपका y ठीक है इस type से अगर माल लेते हैं देदेगा क्या 3,4 अब पुछ देगा कि बताई इसमें abscissa कितना है तो abscissa कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा और ordinate कितना हो जाएगा ordinate कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा तो abscissa equal to 3 and ordinate equal to 4 page number 82 में देखिए the coordinates of the origin are 0,0 यह कोचन भेरी भेरी important है यह आपके जाम आए गए गए the coordinates of origin are 0,0 exercise 3.2 question number 1 देखिए what is the name of horizontal line तो क्या होगा answer horizontal line is called x-axis the vertical line तो क्या होगा answer the vertical line is called y-axis तो यह कोचन भेरी भेरी important है यह आपके जाम में आए गा ही कोचन आपके 2 देखिए गा कोचन आपके 3 देखिए गा what is the name of each part of plane formed by these two lines तो क्या होगा quadrant write the name of the point where these two lines intersect क्या होगा origin page number 85 का example 3 देखिए गा important है page 86 का example 4 यह कोचन 2022 में आए था देखि लिए गा exercise 3.3 का question number 1 भेरी भेरी important है यह कोचन आपके एग्जाम में आए गा ही in which quadrant or on which axis do the point this lie तो देखिए minus 2,4 हमनों जानते हैं कि minus 2,4 पहला first वाला minus है और second वाला plus है तो हम जानते हैं कि second वाला plus होने से क्या होगा second quadrant तो इसका answer हो गया second quadrant ठीक है और यहाँ देखिए 3-1 यह क्या है इसका opposite है तो यह क्या हो जाएगा fourth quadrant और यहाँ देखिए minus 1,0 तो यहाँ यहाँ य का value 0 है तो x का value है y का value 0 है x का value कुछ ना कुछ है कितना है minus 1 है तो क्या बहुत है it lies on x-axis तो यह answer हो गया x-axis मुलाय कोचन में कि यह कहाँ लाई करेगा यह किसी quadrant में नहीं होगा x का value 0 यह y का value 0 होने से x-axis नहीं तो y-axis होगा तो y का value 0 है तो कहाँ होगा है it lies on x-axis यहाँ देखिए 1,2 दोनो positive है दोनो positive होने से क्या बहुत है उसका में लोग first quadrant minus 3, minus 5 दोनो negative है दोनो negative होने से क्या होगा third quadrant ओके मानले यह question दे दिया 0,5 तो 0,5 यहाँ किसी quadrant में नहीं होगा क्योंकि यहाँ x का value 0 है और y का value दिया है 5 तो जब y का value कुछ ना कुछ दिया है क्या दिया y का value 5 तो it lies on y-axis कहा होगा है it lies on y-axis तो ध्यान रखिएगा जब x का value 0 रहे और y का value कुछ दिया रहे तो बुलेंगे it lies on y-axis और y का value 0 दिया है x का value कुछ ना कुछ दिया है तो इसको value it lies on x-axis question number 2 very very important है अब देखें summary हर chapter का summary आप लोग ज़रूर पढ़िएगा क्योंकि summary से एक दो कोचन जामें आता है ठीके तो number 3 जो summary है या very very important है या the horizontal line is called x-axis the vertical line is called y-axis या कोचन भेरी very important है या जामें आता ही हमेशा कोचन 4, 5 देखली जेगा है 6 number देखें 6 number है very very important 6 number the distance of a point from y-axis is called x-coordinate और fc सा the distance of the point from x-axis is called y-coordinate y-coordinate या ordinate same है देखें 7 नमर देखें the fc सा अफे point is x the ordinate is y then point क्या होगा x, y क्योंकि fc सा को पहले रिखना पड़ता है और ordinate को बाद में जो पहला होता हो fc सा होता है जो बाद बाला होता हो ordinate होता है 8 नमर देखें the coordinates of a point on x-axis are of the form कोई point अगर x-axis पे है तो x, 0 होना परेगा the point on the y-axis कोई point अगर y-axis पे है तो 0, y के form में होना पड़ेगा याद आखिए जब x-axis होगा तो x, 0 के form में होगा और जब y-axis होगा तो 0, y x-axis होने से x, 0 और y-axis होने से 0, y अब देखें 9 नमर जो है भेरी-भेरी important है the coordinates of origin are 0, 0 coordinate origin का क्या होता है 0, 0 होता है यह जब आएगा है आपका तेन नमर देखें तेन नमर important है the coordinates of a point are plus plus क्या होगया first quadrant होगया first में क्या होता है plus plus होता है और second quadrant में second वाला plus first वाला minus second वाला plus third quadrant में दोनों minus और fourth quadrant में plus minus और 11 नमर question भेरी-भेरी important है या एनिवले जहां में कई बार आ चुका है x not equal to y तो यहां भी क्या होगा x, y not equal to y, x जब यहां not equal to तो यहां भी not equal to x, y equal to y, x यहां equal to है यहां क्या equal to है तो क्या होगा first first के equal होगा first first के equal होगा और second वाला second वाला के equal होगा that means x equal to y होगा x equal to y ठीके first first के equal मने x equal to y और second second के equal मने y equal to x तो दोनों सही है x equal to y बोलिए चाहिए y equal to x बोलिए तो exam में choose the correct answer में देता है यह दे देगा और 4 अप्सन देगा तो क्या होगा answer अपका x equal to y भी राइट है या y equal to x भी राइट है तो answer क्या हो जागा x equal to y ओके तो इस तरह से chapter 3 का important question समार्थ हुआ इस वीडियो में इतना ही I hope यह वीडियो आप लोग के लिए useful होगा please वीडियो के लाइक के जिएगा share के जिएगा फिर मिलते हैं next वीडियो में thank you